السلام علیکم class class last time हमने chapter 6 complete कर लिया है और students जो है वो कुछ chapter 4 बोल ले दें start करा ले कुछ chapter 9 बोल रहे दें लेकिन मैं पसंद करूँ है कि हम chapter 4 पहले पढ़ ले पढ़ लेते हैं क्योंकि ये एक छोटा chapter है और ये हमारे चंदिक lectures के अंदर complete हो जाएगा तो चेप्टर 4 की हम बात करें देख चेप्टर 4 आप आलड़ी नाम जानते हैं चेप्टर 4 का चेप्टर 4 है motion in two dimensions और इसके अंदर जो हम पहले topic कवर करने जा रहे हैं वो है projectile motion important topic ए बोर्ड की हवाले से सबसे बहले मैंने इसकी basic explanation दी भी है और उसके बार इसमें चंदे derivations है कि अगर कोई object जो है वो certain angle पर अगर हम उसको project करवा देते हैं तो वो maximum कितनी height पर पहुँच जाएगा वो उसकी range कितनी होगी इस तरह की चंदे बाते हैं तो derivation केर हम बात में देखे हैं फिलाल हम देखते हैं कि projectile motion हमसे कहता गया है projectile motion के अंदर सबसे पहला हम इसकी definition की बात कर लेते हैं हमने definition में लिखवा है when an object is projected at an angle theta इस बात का ख्याल लगना है कि angle 90 degree ना हो क्योंकि हम जानते है angle अगर 0 degree होगा या angle 90 degree होगा तो वो horizontal और vertical motion मन जाएगा हमें बलके motion इन two dimension चाहिए यानि certain angle पे object को हमें project करवाना पड़ेगा कि एक ही वक्त के अंदर वो x भी cover कर रहा हूँ और y भी cover कर रहा हूँ तो इसके हमने यहाँ बात बता दी है definition में कि angle 90 degree नहीं होना चाहिए खेर यहाँ पे लिखावा इट moves under the influence of its weight only and follows a parabolic path वो एक parabolic path बनाता है और जो move कर रहा होता है किसके influence की अशिए move कर रहा होता है अपने weight यह से object कह रहे हैं the object is known as projectile and its motion is called projectile motion वो जो कोई भी object जिसको हमने project करवाया है वो object हमारे पास कहलाता है projectile और उसका जो कोई भी motion है उसको हम कह देते हैं projectile motion इस तस्वीर के अंदर ही बाद आपको नज़र आ रही है किसी object को मैंने certain angle ठीड़ा की ओपर project करवाया और वो दूसरे point पर जाके गिर गिया हमें नज़र आ रहा है कि हर point की ओपर कुछ नो कुछ X भी cover कर रहा है कुछ नो कुछ Y भी cover कर रहा है या अब एक्स चेंज हो गिया Y भी चेंज हो गिया फिर X चेंज हो गिया और फिर Y चेंज हो गिया इस وجہ से हम इसको motion in two dimension बोलते है examples कहीं एक बन सकती है board बे फिलाल मैंने दो ही लिख दी है आप football की बात कर लें आप tennis ball की बात कर लें या जो है आप इसके इलावा भी कहीं examples ले सकते हैं कि अगर आप अपने किसी friend से catch catch खिल रहे हैं तो आप जानते हैं यह जो बात बन रहोगा यह भी parabolic होगा और जो इसका motion होगा वो projectile motion होगा हमें यहाँ पर कुछ assumptions का ख्याल रखना पड़ता है जैसा कि जब कभी भी object को हम release करा देते हैं तो वहाँ पर हम किसी किसम की air friction नहीं लेंगे air friction हमें neglect कर देनी है वहाँ पर हम जानते हैं कि अगर हम high altitude की बात कर रहे हैं तो gravity के अंदर भी change आ रहा होता है अगर यह assumptions मैं ना लूँ यह air friction को मैं neglect ना करूँ तो हमारी equations जो है नहायदी बेहाना को जाएंगी खैर इंटर के अंदर हम उन equations को deal नहीं करते बल्कि हम basic equations को deal कर रहे होते तो हम इन तमाम बातों के अगर देने neglect कर देते हैं explanation के अंदर हम बात क्या करने जा रहे हैं हमने यह आपर लिखा है consider an object which is moving with initial velocity initial velocity को हम muzzle velocity बोलते हैं जो बिल्कुली जिस तरह बंदू की नोक से जब object को रिलीज हो रहा होता है उसका इंपर उस object की velocity हो दी है वो muzzle velocity के ला दी है muzzle velocity को हमने v naught से represent किया हुआ है हम बोलने हैं कि हम इस object को v naught velocity से certain angle के उपर ground से project करवा रहे हैं जब हम project करवा देंगे इस तरीके से कुछ तो मैं जानता हूँ यह velocity जो है अपने component से break हो जाएगी अगर यह velocity अपने component से break हो रही है तो मैं इसके components मतला लगा सकता हूँ मैं लिखा है resolving the velocity into its component हम जानते है velocity का x component होगा v cos theta चुकर velocity को v naught बुला होगा तो v naught cos theta और velocity का y component जो बराबर होगा v sin theta के चुकर velocity v naught है तो v naught sin theta दोनों velocities को मैंने x और y component गिंदा break कर दिया है इसके बाद मैंने लिखा है कि body सिर्फ अपने weight के influence भी ऐसर travel कर रही है तो हम जानते है इसकी acceleration है y axis पर यानि y axis के अंदर जो velocity का change आ रहा है वो बराबर होगा acceleration due to gravity के और हम जाते है acceleration due to gravity हमार पर small g होती है यानि कि y axis के अंदर कितनी acceleration produce हो रही होगी यानि उस object को की खेश नहीं रहा अपनी तरफ जबकि ground बर तो खेश रहा है ना अर्थ उसको अपनी तरफ attract कर रहा है लेकिन y axis के उपर किसी किसम की force नहीं लग रही जब y axis के force नहीं लग रही तो हमारे पास acceleration भी क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी तो x axis की acceleration हमारे पास 0 है और y की acceleration हमारे पास जो है वो gravity के बराबर है खेर हो हम नहीं आप लिख दिया it means that velocity of projectile along x axis will remain same throughout all of its motion यानि के x axis के उपर velocity change नहीं होगी यहां से यह तस्वीर हमें नजर आ रही है आप लोगों ने काम किस तरीके से करना है कि यह तस्वीर सबसे हैंड में बनानी है जब आप यहां बात लिख देंगे यह वाली कि हमारे पास जो है access के उपर velocity चाहिए नहीं हो रही है और किसी के जिन कोई acceleration नहीं है तो इसके बाद यह तस्वीर आ जाएगी यह तस्वीर आपको बनानी है और इसके बाद जो है अपने next lecture के अंदर इसकी derivations जो तमाम की तमाम है कितना time लग रहा है और बचे कोची नहीं ड्राइफ करवा